और इतने बड़े आयोग के अध्यक्ष होते हुए और पलटी मार दे अपनी बातों से, क्या हम कह रहे हैं? कानून हम भी जानते हैं। अगर आप आप आईएएस अधिकारी हैं तो हम लोग घास गढ़ के नहीं बैठे हुए हैं। जो सीटेट फेल है वो खुद प्रेस के माध्यम से आकर बोल रहे थे कि हम तो सीटेट फेल है, हमको डिग्री दे दिए, नियुक्ति प्रमाण पत्र। और सारे मेरी बात खोज के देखिए, अगर एक भी फर्जीवाड़ा होगा तो उसको बाहर कीजिए। आपके आपके शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया को हम गलत ठहराते हैं।
लेकिन रुकिए।
जेल ऐसे कौन सा नौकरी मिला हुआ है भाई? ऐसे भी तो घर से नहीं, आज न कल तो निकलना ही है, तो आप जेल भेज के चा, चाहते हैं, जेल भेज दीजिए।
नमस्कार, मैं हूं अनुकूल तिवारी और आप Live Cities देख रहे थे। सप्लीमेंट्री रिजल्ट आने के बाद तहलका मच चुका है, सारे लोग बहुत नाराज हैं। हमारे साथ छात्र नेता सौरभ मौजूद हैं। ये बताइए कि आपके पीछे जो लोग हैं वो इंतजार कर रहे थे कि हमें बहुत रिजल्ट मिलेगा, आप भी आवाज उठाए, बहुत टीचर्स भी आवाज उठाए, लेकिन मिला जितना बोले उससे भी कम।
निश्चित रूप से आपके चैनल के माध्यम से हम सवाल बस उसी से पूछना चाहते हैं जो कहते हैं ना कि चांद पर जमीन नहीं खरीद सकते हैं, तो चांद पर जमीन खरीद लिया कौन लोग? सीटेट फेल वाले, बीटेट फेल वाले, एसटीटी की डिग्री जिनके पास नहीं है, उनको नियुक्ति प्रमाण पत्र दे दिए। और हमारे सारे भाई जो मेरिट वाले हैं इनको रोड पर लाके छोड़ दिए। और आप तमाशा बात कर रहे हैं।
किसको कह रहे हैं आप इनडायरेक्टली? किसको कह रहे हैं?
हम सीधे सीधे Atul Prasad को कह रहे हैं जो bpsc chairman है और इतने बड़े आयोग के अध्यक्ष होते हुए और पलटी मार दे अपनी बातों से, क्या हम कह रहे हैं? ये सारे शिक्षक अभ्यर्थियों से सवाल पूछिए आप। अगर आपको जवाब देना है तो आप ट्वीट नहीं कीजिए, आप प्रेस से पूछिए कि दस हजार जिन्होंने डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन नहीं कराया वो सप्लीमेंट्री में जाएगा या बेटिंग जाएगा। अगर कानून के आप कानून के जानकार हैं तो हम लोग भी कानून जानते हैं। ऐसा नहीं है कि गलत गलत कानून हम भी जानते हैं।
मतलब वो कानून जानते तो आप भी कानून जानते।
अगर आप आप आईएएस अधिकारी हैं तो हम लोग घास गढ़ के नहीं बैठे हुए हैं। सारे शिक्षक अभ्यर्थियों से एक सवाल है कि आपने जो कहा उस बात से आप पलटी क्यों मारे?
क्या पलटी मारे?
पलटी मारे, आपने कहा कि वन टू वन रिजल्ट देंगे, कहने का मतलब कि मल्टीपल रिजल्ट, ठीक है, मल्टीपल रिजल्ट आया। ड्रॉप आउट, ड्रॉप आउट का क्या स्थिति है? ड्रॉप आउट पर आपने कोई बयान नहीं दिया। सीधे सीधे फर्जीवाड़ा तरीके से हजारों अभ्यर्थी सीटेट फेल वाले को आप डिग्री देते, फर्जी फर्जी।
मतलब फर्जी पढ़ाएंगे सरकारी?
अरे भाई हम क्या बोलेंगे? आप मुकेश से, पूजा से, करिश्मा से पूछिए ना भाई सवाल। जो सीटेट फेल है वो खुद प्रेस के माध्यम से आकर बोल रहे थे कि हम तो सीटेट फेल है, हमको डिग्री दे दिए, नियुक्ति प्रमाण पत्र। और सारे मेरी बात खोज के देखिए, अगर एक भी फर्जीवाड़ा होगा तो उसको बाहर कीजिए। आपके आपके शिक्षक नियुक्ति प्रक्रिया को हम गलत ठहराते हैं।
लेकिन रुकिए, तीसरा बहाली होगा।
तीसरा बहाली हुआ, चौथा बहाली होगा, उस पर नहीं रुकने वाले हैं। सारे वालों को आपको सप्लीमेंट्री रिजल्ट देना होगा। आपसे हम गुहार लगा रहे हैं, आज भी गुहार लगा रहे हैं। वन टू वन रिजल्ट, अट्ठाईस हजार पद खाली है, आप रिजल्ट निकालिए। और रही बात कार्रवाई करने की बात, कार्रवाई कर दीजिए। जेल ऐसे कौन सा नौकरी मिला हुआ है भाई? ऐसे भी तो घर से नहीं, आज न कल तो निकलना ही है, तो आप जेल भेज के चा, चाहते हैं, जेल भेज दीजिए। वो यही नहीं सोचते हैं।
आरोप लगा रहे हैं आप, बड़ा चेयरमैन पे आप आरोप लगा रहे
चेयरमैन पर भी आरोप लगा रहे हैं और शिक्षा विभाग पर भी आरोप लगा रहे हैं। ये दोनों अधिकारियों के लड़ाई झगड़े के कारण Bihar की सारी शिक्षा व्यवस्था और रिजल्ट पर हम आरोप लगा रहे हैं। एक लाख बीस हजार पदों पर जो नियुक्ति निकली है, चालीस बयालीस हजार
हैं। हो सकता है कि पूछने आ जाए लोग आपसे, तो आप जवाब दीजिएगा ना।
बिल्कुल जवाब देंगे। चालीस बयालीस हजार नियोजित हैं कि नहीं है, है ना? कि हम कह रहे हैं, खुद आप बताइए डाटा, बिरानवे हजार लोग ज्वाइन किए हैं, हम कह रहे हैं, BPSC खुद कह रही है। तो ये अट्ठाईस हजार पद का क्या करना है?
दस हजार लोग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराए, योग्य नहीं मिले।
बोलते हैं योग्य नहीं मिले।
कि ये ये तो बयान दे रहे हैं चंद्रशेखर जी, उनको रामायण गीता पर बयान देना है, गीता ग्रंथ पर। उनको कुछ पता है? कैबिनेट की मंजूरी नहीं मिलती, उनको पता नहीं होता है। के के पाठक से उनकी बातचीत नहीं होती है। जो व्यक्ति को एक महीना तक ऑफिस में घुसने नहीं दिया गया वो बा, वो बात करता है। आज जाके सवाल पूछिए आप लोग उन लोगों से कि दस हजार जिन्होंने डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन नहीं कराया वो वेटिंग लिस्ट में जाएगा।
अच्छा, इतना बड़ा मुद्दा है, सरकार ध्यान क्यों नहीं दे रही, ये बताइए।
सरकार को एक लाख बीस हजार पदों पर मुझे जो जानकारी मिले कि छब्बीस जनवरी के दिन एक बहुत बड़ा आयोजन इसी गांधी मैदान में होगा और फिर बताया जाएगा हम लोगों ने एक लाख बीस हजार तीन सौ छत्तीस लोगों को सर्टिफिकेट दे दिया। क्या तमाशा है भाई। एक लाख बीस हजार में आपको चैनल के माध्यम से एक लाख बीस हजार में तीनों पद की वैकेंसी को भरा जाएगा। आपको बता दे नियोजित वालों को राजकर्मी का दर्जा करने के लिए कुछ एक लाख बीस हजार में नियोजित वाले चालीस बयालीस हजार हैं या नहीं है, ये डाटा प्रस्तुत करें।
और आप कह रहे दिखाने के लिए कुछ और करने के लिए कुछ। आंदोलन की बात कर रहे थे, अब क्या करेंगे ये बताइए, क्योंकि शिक्षक अभ्यर्थी जो है वो पूरे Bihar से पहुंच गए यहाँ पे।
आंदोलन होगा, आंदोलन निश्चित रूप से लोकतांत्रिक तरीके से जो लड़ाई मांग एक है कि ड्रॉप आउट को बाहर आप किए हैं, वन टू वन रिजल्ट जो कई पदों पर दिया है उनको बाहर करेंगे, और फर्जी बारह को जो आप बाहर कर रहे हैं उनका क्या हुआ?
मांग
सरकार दस हजार का तो आप जवाब नहीं दिए। जो पद रिक्त है, सीट खाली है, आप भरिए।
सीट खाली है तो भरिए।
ये सवाल Atul Prasad जी से है और कई अभ्यर्थी हैं, हम नहीं कह रहे हैं। अगर हम अभ्यर्थी हैं या कोई लोग हैं, ये सवाल उनसे पूछिए, आप ट्वीट मत कीजिए, सारे प्रेस वालों को बता के और पूछिए वो सवाल कि दस हजार पद पर वेटिंग लिस्ट जाएगा या सप्लीमेंट्री जाएगा, इस बात का जानकारी
अब करिएगा क्या ये बताइए, कोर्ट का दरवाजा खटखटाइएगा या विभाग और आयोग जाइएगा?
निश्चित रूप से खटपटा, निश्चित रूप से विभाग भी जाएंगे, आयोग भी जाएंगे, क्योंकि विभाग और आयोग से अब छात्र अभ्यर्थी आपकी बात पर इकबाल नहीं करते हैं। आप पलटीमार चेयरमैन हैं, निश्चित रूप से आपकी बात पर किसी भी शिक्षक अभ्यर्थी को भरोसा नहीं है।
चलिए देखिए, छात्र नेता सौरभ ने हुंकार भर दी है और साफ कह दिए हैं कि बहुत बड़ा आंदोलन होगा। Atul Prasad और KKPathak और शिक्षा मंत्री सबको सुना के रख दिए। नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव को भी बोले क्या कुछ मांग है वो आपने सुना, क्यों गरज है तो वो भी आपने सुना। तो बस Live Cities के साथ बने चैनल को सब्सक्राइब करें, धन्यवाद।